नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। बड़ी खबर दिल्ली के जहांगीरपुरी में हिंसा से जुड़ी हुई सामने आ रही है। आरोपियों का केस जो है वो अब PFI यानी कि Popular Front of India लड़ेगी, इस बात का ऐलान PFI की तरफ से किया गया है। बता दें इस पूरे मामले में अब तक 24 लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है और आज सुबह ही एक बार फिर से दिल्ली पुलिस की तरफ से जब वहां पे जांच करने के लिए पुलिस गई, आरोपी की तलाश में गई, आरोपी की पत्नी को गिरफ्तार किया गया। नाम सोनू बताया जा रहा है, पर उसके गुस्से में लोगों ने वहां पे प्रदर्शन किया और पुलिस पे आज सुबह एक बार फिर से पथराव की खबर सामने आ रही है। तो इस पूरे मामले में अब तक की जो ताजा अपडेट है कि आरोपियों का केस जो है वो PFI लड़ेगी। और इसी बड़ी अपडेट के साथ हमारे साथ न्यूज रूम से बने हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. PFI जो बड़े बड़े नारे लगा रहे थे लाउडस्पीकर को लेकर, और अब ये खबरें सामने आ रही है कि अब वही इन आरोपियों का केस लड़ेगी।
देखिए, इस घोषणा से कि PFI ने जो ऐलान किया है कि जो तमाम आरोपी हैं उनके केसेस को PFI लड़ने जा रही है, सारा लीगल असिस्टेंस वो प्रोवाइड किया जाएगा PFI के द्वारा। इससे एक बात दिन के उजाले की तरह साफ हो चुकी है कि इस घटना के पीछे PFI का हाथ है। और चूंकि आपने ही लोगों को भड़काया, आपने ही ये साजिश रची, आपने ही जहांगीरपुरी के अंदर ये हिंसा भड़काने में पूरा आपने उसका ये काम किया, और साथ ही साथ दिल्ली में आप लगातार ये काम पहले भी करते आए, तो ये PFI जिसके ऊपर अब तक बैन नहीं हुआ है, ये तो सीधे-सीधे पूरे देश में हर बार जब भी कुछ होता है उसमें PFI का रोल सामने आ जाता है। अब जैसे शाहीन बाग हुआ, शाहीन बाग में जितनी भी घटनाएं घटी वो PFI की करतूत। शाहीन बाग के नाम पे पूरे देश में अलग-अलग जगहों पे धरना प्रदर्शन, मुसलमानों को भड़काने का काम PFI, बैंक अकाउंट से पैसे निकाले जा रहे हैं, पैसे लगा करके PFI से। अब हिजाब विवाद आया, हिजाब विवाद में भी कौन लड़ रहा है? तो PFI. भाई तो बच्ची जो चार पांच बच्चियां जो हाई कोर्ट गई और सुप्रीम कोर्ट में लड़ रही हैं, ये सब तो घर से वो इतने मजबूत भी नहीं है इतने बड़े-बड़े वकील को रखने में, तो PFI उसकी मदद कर रही। कोटा में कुछ होता है वहां PFI, राजस्थान में हिंसा भड़कती है PFI, मध्य प्रदेश में हिंसा भड़की PFI. ये हर जगह PFI के जो निशान जो है उसका जो चिन्ह मिल रहा है वो अपने आप में बता रहा है कि this is a very dangerous precedence. PFI जैसे संगठन इस देश के लिए नासूर हैं। अभी खबर एक और भी आ रही है कि भाई केरल के अंदर में एक आरएसएस वर्कर की हत्या कर दी गई, उसमें भी PFI का नाम। केरल के अंदर लगातार पॉलिटिकल किलिंग्स हुई, उसमें भी PFI का नाम। तो इसका मतलब ये है कि ये जो PFI संगठन है इस देश के अंदर, वो लगातार इस तरह के दंगे फसाद करने में जुटा हुआ है। अब तक इस पे प्रतिबंध क्यों नहीं लगा है, ये लाख टके का सवाल है।
जी बिल्कुल, अभी कुछ दिन पहले खबर सामने आई थी सूत्रों के हवाले से कि केंद्र सरकार जो है तैयारी में जुटी हुई है, तो अब कितना ज्यादा जरूरी हो गया है कि जल्द से जल्द PFI को बैन किया जाए?
देखिए, सरकार की तरफ से घोषणा तो कर दी गई कि भाई हम बैन करेंगे, लेकिन हिंदुस्तान भी अजब देश है ना, अलग अलग प्रक्रिया के तहत जाना पड़ेगा। तमाम एजेंसियां हैं, उनसे रिपोर्ट तलब की गई है, अलग अलग तरीके से वो रिपोर्ट तैयार किया जाएगा, उनकी तरफ से बाकायदा ये पेशकश की जाएगी कि this is a very dangerous organisation और बैन लगाने के लिए ये चार पांच वजह हैं, उसके लिए वो रिपोर्ट और तमाम तरह के तथ्यों को उसको रखा जाएगा ताकि सरकार उसके आधार पे उसके बैन करे। क्योंकि बैन करने के बाद फिर ये सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, हाई कोर्ट जाएंगे, कोर्ट में चलेगा कि भाई हमारे ऊपर क्यों बैन लगा दिया गया, फिर कोर्ट के अंदर सरकार को ये साबित करना पड़ेगा कि भाई ये डेंजरस लोग हैं, इसलिए। तो ये तमाम चीज़ें, अब ये देखिए एक PFI का धमकी वाला जो है एक वीडियो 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 भी ताज़ा आ रहा है कि इसमें जो है खुलेआम हत्या करने की धमकी दी जा रही है और लोगों को भड़काया जा रहा है। तो ये खुलेआम हो रहा है। ये समझिए कि जो चीज़ पहले कश्मीर में होता था कि वहां पे हिंदू अपने पर्व त्योहार को नहीं मना सकते, इस PFI ने इसे एक ऑल इंडिया फिनोमेना में कन्वर्ट कर दिया है कि अगर आप हिंदू हैं, आप अगर शोभा यात्रा निकालेंगे तो आप मस्जिद के सामने नारेबाजी नहीं लगा सकते, आप वहां पे आ, कोई डीजे नहीं बजा सकते, आप भगवा झंडा लेके नहीं जा सकते, तमाम तरह की चीज़ें ये हर जगह। तो ये अपने आप में बता रहा है कि ये जो जहांगीरपुरी के अंदर हुआ ये कोई अचानक से हुई घटना नहीं है। It is not an spontaneous incident. ये एक सोची समझी रणनीति के तहत PFI की साजिश थी, जिसका उन्होंने खुद इसका बाकायदा एक्सेप्ट कर लिया कि भाई अब जितने लोग फंसे हैं वो मेरी जिम्मेदारी है, हम उन लोगों को बाहर निकाल के लेकर के आएंगे। और इसीलिए ये जो जो पकड़े गए हैं लोग, वो पुष्पा बन रहे थे, वो इशारा कर रहे थे कि भाई हम झुकेंगे नहीं। तो ये सारी चीज़ें बहुत ही आप सब समझिए कि
बिल्कुल, ये तो पहला वीडियो नहीं है। हनुमान जयंती के एक दिन पहले की बात करें तो एक वीडियो सामने आया था जिसमें साफ-साफ कहा जा रहा था कि छेड़ोगे तो छोड़ोगे, छोड़ेंगे नहीं, और ऐसे कई भड़काऊ बयान सामने आ रहे थे। तो क्या PFI की तरफ से लोगों को भड़काया जा रहा है, लोग इस तरह से उपद्रव कर रहे हैं, लेकिन पुलिस जब एक्शन लेती है तो पुलिस पे ही पथराव हो जाता है?
देखिए, दिल्ली पुलिस के तो हाथ पैर टांग काट के बराबर कर दिया गया।
आप पुलिस की ऐसी साख रह गई है कि कोई इतना बड़ा मुजरिम पुलिस के घेराबंदी में जा रहा हो और उसके चेहरे पे मुस्कान हो, वो पुष्पा बन करके वो कैमरे के ऊपर इशारेबाजी कर रहा हो, हाथ के इशारे कर रहा हो, चेहरा मुस्कुराता हुआ हो, तो दिल्ली पुलिस को तो केंद्र सरकार ने बिल्कुल इसको कह सकते हैं कि पंगु बना दिया है। किसी के पास कोई खौफ नहीं है। शाहीन बाग साल भर चला, तमाशा होता रहा, पुलिस वाले गालियां खाते रहे, रोड पे ये जमे रहे, कोई आदेश नहीं आया। फिर किसान आंदोलन हुआ, किस तरीके से दिल्ली पुलिस की पिटाई हुई ये भी सब लोगों ने देखा। आपने ये भी देखा कि किस तरीके से यमुना विहार में जो दिल्ली में जो दंगा हुआ था उसमें सबसे पहले निशाने पे पुलिस वाले आ गए। तो पुलिस वाले से इनको खौफ नहीं है, और ये खौफ की वजह ये इसलिए नहीं है क्योंकि जो पॉलिटिकल डिसीजंस लेने वाले लोग हैं, केंद्र में जो सरकार है, वो इमेज बचाने के चक्कर में कि दिल्ली में इतना बवाल मच जाएगा, इसलिए वो उस तरह के खुला आदेश नहीं दे रहे। पर अदरवाइज कोई मजाल है यूपी के अंदर पुलिस की कस्टडी में कोई पुष्पा बन के दिखा दे, उसके तो घर पे बुलडोजर चले गए चले गए, शरीर के कितनी हड्डियां टूटेगी वो उसको पता नहीं चलेगा। लेकिन ये सब कहना इसलिए पड़ रहा है, दो it is not good, ये किसी भी जगह पे जो है वो ये इस तरह की बातें नहीं होनी चाहिए। बट जो चीज़ हो रही है कि एक संगठन जो हिंदुस्तान में आतंक को फैलाने का कारोबार में जुटा हुआ है, वो खुलेआम इस तरह की धमकी दे रहा हो, इस तरह के वीडियोज आ रहे हो और बाकायदा प्रेस रिलीज जारी करके ये कहता हो कि जितने भी दंगाई हैं उनको बचाएंगे, हम बचाएंगे, उसको हम सारे असिस्टेंस देंगे, उसके लिए हम पैसे खर्च करेंगे। तो ये अपने आप में बता रहा है कि we are entering into a very dangerous zone. यहाँ कड़ाई से काम लेने की आवश्यकता है, अदरवाइज ये Ansar, ये Aslam.
Ansar Aslam तो आम आदमी पार्टी का करीबी बताया जा रहा है।
अरे हाँ, आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछ दिया। ये तो करीबी नहीं, आम आदमी पार्टी का कार्यकर्ता है ये। ये केजरीवाल चुल्लू भर पानी में डूब मरे कि दिल्ली के अंदर में कहीं भी दंगे होते हैं, कहीं भी फसाद होता है, कहीं भी बवाल मचता है, वहां ये टोपी वाले पहुंच जाते हैं। ये हमें चाहिए स्वराज, इसकी तस्वीरें बाहर आ गई कि किस तरीके से ये जहांगीरपुरी में वहां पे बीजेपी लोकल एमएलए है, उसके लिए कैंपेनिंग करता था। ताहिर हुसैन, दिल्ली दंगों का मास्टरमाइंड, खालिद, उमर खालिद, ये सारे लोग, सैफी, ये सारे लोग आम आदमी पार्टी से जुड़े हुए, ये तमाम आम आदमी पार्टी के बड़े-बड़े जो लीडर्स हैं उनके साथ उनकी तस्वीरें। तो पॉलिटिकल संरक्षण एक तरफ मिल रहा, दूसरी तरफ आतंकी संगठनों के साथ इनके सांठगांठ, साजिश रचेगा PFI, पॉलिटिकल समर्थन देगा केजरीवाल, और दिल्ली पुलिस के पास कोई पावर नहीं कि वो सीधे जाकर के योगी की पुलिस की तरह कोई कार्रवाई कर सके। तो ये पीटेंगे ही। आज सवेरे क्या हुआ? आज सवेरे यही हुआ, टीम गई हुई थी, क्राइम ब्रांच की टीम गई हुई, और वो वहां पे जाकर के पूछताछ कर रही है। तो यही कोई जिस शख्स ने गोली चलाई सोनू, उसके घर पे उसकी पत्नी को जाकर के पूछताछ के लिए कि भाई कब आया, क्या है, पूछताछ तो होगी। आप कैमरे पे गोली चलाते हुए दिख रहे हो, आपके ऊपर फूल बरसाया जाएगा। पूछताछ हुई तो जैसे ही उसके घर पे जाकर के उसकी पत्नी से पूछताछ हुई, ये देखिए कितना मन बढ़ा हुआ है इन लोगों का, कहां से इनको इतनी हिम्मत आ जाती है कि ये पुलिस के ऊपर ही पथराव इन लोगों ने चालू कर दिया। वो भी छोटे मोटे पत्थर से नहीं, ब्रिक्स से। वो तो किस्मत अच्छी थी किसी के सिर पर नहीं लगा, अदरवाइज किसी की मौत हो गई होती। लेकिन बताया ये जा रहा है कि पुलिस कांस्टेबल एक पैर में चोट लगी है, हड्डी टूटा है, तो ये सारी चीजें हैं। तो सब कुछ शांत है, पुलिस दावा कर रही है, फिर भी पत्थर गिर रहे हैं। और पूरा हिंदुस्तान का जो मीडिया है वो बैलेंस कर रहा है स्टोरी को। हकीकत बहुत ही सिंपल है, ये पहले से प्लान किया हुआ एक अटैक था कि इधर से कोई शोभा यात्रा गुजरे उस पर हमला कर दो कि ताकि फिर आज के बाद से कोई शोभा यात्रा हिंदुओं का इस इलाके में ना आए। They are creating no go zones in India. Bengal में, यूपी में कई सारे ऐसे जगह थे, बंगाल में तो अभी भी हैं कि जहां पुलिस नहीं जा सकती, जहां कोई हिंदू पर्व त्योहार नहीं मना सकता। तो ये नो गो जोन्स क्रिएट जो हो रहा है ये एक चिंता का विषय है और मुझे लगता है कि इनके ऊपर कार्रवाई ऐसी होनी चाहिए कि जिससे पूरे देश को ये खबर पहुंच जाए कि आप शांति से रहना चाहते हैं तो रहिए, और अगर आप पब्लिकली ओपनली इस तरह से दंगा आप भड़काने में इंटरेस्टेड हैं, चाहे वो किसी भी धर्म जाति समुदाय के हों, वो हिंदुस्तान में अलाउड नहीं होगा।
एक आखिरी सवाल मेरा आपसे है, दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, वो रटा रटाए डायलॉग मार रहे हैं कि बस शांति बनाए रखे, क्या उनकी और कोई जिम्मेदारी नहीं बनती? वो घटनास्थल पे भी नहीं गए अभी तक।
देखिए, शांति बनाए रखें, भाई शांति बनी कहाँ?
शांति बनाए रखें दिल्ली के लोग और इसके कार्यकर्ता टोपी पहन करके पथराव करें। ये कहाँ का, ये मैं बार बार कहता हूँ, ये नटवर लाल बहुत ही खतरनाक है। ये इस तरह के बयान दे करके अपने आप को, और बयान देगा कि भाई दिल्ली के लोग जो हैं वो शांति स्थापित करें, और उसके बाद कह देगा कि भाई ये हमारी जिम्मेदारी नहीं है। भाई तुम मुख्यमंत्री किस बात के लिए हो? तुम क्यों नहीं गए उस इलाके में? तुम क्यों नहीं गए? तुम्हारे लोग हैं, तुम्हारे नेता हैं। और करेगा क्या ये? जैसे पकड़ा गया था रंगे हाथ दिल्ली दंगों में, ये ताहिर हुसैन पकड़ा गया तो कह दिया भाई पार्टी से निकाल दे रहे हैं। अरे भाई तुम्हारा पार्षद है ये, तुमने टिकट नगीना ढूंढ के लाया था कि जिसका धंधा यही है कि किसी तरह से दंगा भड़क जाए और वो तमाशा करे। ये केजरीवाल दिल्ली को जब तक तबाह और बर्बाद नहीं करेगा तब तक इसे चैन नहीं मिलने वाला।
चलिए, शुक्रिया अपडेट देने के लिए। तो जाते जाते दर्शकों को जरा तस्वीरें दिखाते हैं कि वहां की स्थिति किस तरह से बनी हुई है। देखिए, 16 तारीख को हनुमान जयंती के दिन ये हिंसा की खबर सामने आती है और लगातार वहां पे पुलिस फोर्स को है तैनात किया जाता है। काफ़ी ज़्यादा संख्या में आरएफ की टीम तैनात होती है, पर उसके बावजूद भी आज सुबह एक घर से पुलिस पे ही पत्थर चलाए जाते हैं। हालांकि पुलिस एक्शन में है, अब तक चौबीस लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है। हिंसा वाली जगह आपको दिखाते हैं, देखिए लगातार वहां पर पुलिस जो है भारी संख्या में तैनात है, उसके बावजूद भी अभी स्थिति कंट्रोल में नहीं है। अब देखने वाली बात यह होगी कि जो मुख्य आरोपी बताया जा रहा है सोनू, उसकी गिरफ्तारी कब होती है। इस बड़ी अपडेट में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.